Hello friends, welcome to my channel. तो चलिए देखते हैं upsc prelims 2024 के लिए Daily quiz 20/12/2023 के लिए। तो जो हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आपको नोटिफिकेशन जो है मिलता रहे, ठीक है। तो आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है, अरब लीग के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ठीक है, कितने कथन सही है ये ढूंढना है, ठीक है। करिए मध्य पूर्व तथा तक सीमित सभी अरब राज्यों का एक अंतर सरकारी समग्र अरब संगठन है। दूसरा है, इसका गठन अलेक्जेंड्रिया प्रोटोकॉल को अपनाने के बाद किया गया था। तो दूसरा कथन तो सही है, लेकिन पहला गलत है। पहला गलत इसलिए है कि ये मध्य पूर्व साथ साथ अफ्रीकी देश में जो अरब राज्य आते हैं उसके लिए है, ठीक है। तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, केवल दो। आइए देखते हैं, अरब लीग जिसे लीग ऑफ अरब स्टेट्स भी कहा जाता है, मध्य पूर्व और उत्तरी अफ्रीका के सभी अरब देशों का एक अंतर सरकारी समग्र अरब संगठन है, ठीक है। तो मध्य पूर्व और उत्तरी अफ्रीका, अतः कथन एक सही नहीं था। करा वर्ष 1944 में अलेक्जेंड्रिया प्रोटोकॉल को अपनाने के बाद 22 मार्च 1945 को काहिरा मिस्र में इसका गठन किया गया था। अतः कथन दूसरा सही है। कर वर्तमान में इसमें 22 अरब देश शामिल है, जिसमें अल्जीरिया, बहरीन, कोमोरोस, जिबूती, मिस्र, Iraq, Jordan, Kuwait, Lebanon, Libya, Mauritania, Morocco, Oman, फिलिस्तीन, Qatar, Saudi Arab, Somalia, Sudan, Syria, Tunisia, संयुक्त अरब अमीरात और यमन शामिल है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। हाल ही में विभिन्न राज्यों में लॉजिस्टिक्स ईज 2023 रिपोर्ट का पांचवा संस्करण निम्नलिखित में से किसके द्वारा जारी किया गया था? आंसर है ऑप्शन ए, वाणिज्यिक एवं उद्योग मंत्रालय। तो कह रहा हाल ही में वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय ने विभिन्न राज्यों में लॉजिस्टिक्स ईज 2023 रिपोर्ट का पांचवा संस्करण जारी किया गया है, जो रणनीतिक अंतर्दृष्टि प्रदान करके लॉजिस्टिक्स क्षेत्र में हितधारकों के लिए एक मार्गदर्शक के रूप में कार्य करता है। अतः विकल्प ए सही है। जंगली याक के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। करें का वर्तमान निवास स्थान केवल भूटान और नेपाल तक ही सीमित है। करा जंगली याक वन्य जीवन अधिनियम 2022 की अनुसूची के अंतर्गत आता है। करा है उनकी आयुषीन स्थिति गंभीर रूप से खतरे में है। तो ये सही है, सिर्फ केवल एक, पहला और तीसरा गलत है, ठीक है। ये कह रहा है कि ये जो है चीन और भारत में अब सीमित है, पहले था भूटान में, लेकिन यहाँ पे जो है गंभीर रूप से खतरे में है, तो वहाँ पे यह ध्यान देना सुभेद है।
ठीक है, वल्नरेबल है। तो आइए देखते हैं इसका डिस्क्रिप्शन। तो डिस्क्रिप्शन क्या है देख लेते हैं। कह रहा है जंगली याक जिसे बोस ग्रीनिएंस या बोस म्यूटस के नाम से जाना जाता है, तिब्बती पठार के भीतर दूर दराज के इलाकों में पनपता है। विशेष रूप से ऊंचाई वाले अल्पाइन टुंड्रा घास के मैदानों और ठंडे रेगिस्तानों में रहता है। क्या कह रहा है भूटान, अच्छा प्रवासी प्रजातियों पर अभी समय की रिपोर्ट के मूल्य वन्य याक पूर्व काल में भूटान और नेपाल में भी पाए जाते थे, लेकिन माना जाता है कि अब उन देशों में विलुप्त हो गए हैं और केवल चीन तथा भारत ही उनके निवास स्थान बचे हैं। अतः कथन पहला क्या हो गया, सही नहीं था। संरक्षण की स्थिति में देखेंगे तो वन जीवन संरक्षण संशोधन अधिनियम 2022 अनुसूची वन में ये है। करा I U C N red list स्थिति में सुवेध्य है, अतः कथन तीसरा सही नहीं है। साइट्स की बात करें तो परिशिष्ट वन में रखा गया है और इससे बहुत सारे जीवों का क्या है क्वेश्चन आता है, तो याद है तो ठीक, नहीं तो कोई बात नहीं, कितना सारा जीव को याद रखिएगा। आइए देखते हैं। करा हीरे के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। करा हीरा अशुद्ध कार्बन से बना प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला खनिज है, कितने सही है? तो सबसे पहले तो यही गलत हो गया कि अशुद्ध कार्बन नहीं शुद्ध कार्बन से बना होता है। करा दक्षिण अफ्रीका विश्व में कच्चे हीरे का सबसे बड़ा उत्पादक है, तो कच्चे हीरे की बात हो रहा है तो ये रूस होगा, ना कि दक्षिण अफ्रीका होगा। ठीक है, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। हीरे, तो हीरा शुद्ध कार्बन से निर्मित एक दुर्लभ प्राकृतिक रूप से प्राप्त किया जाने वाला खनिज है। हीरा शब्द ग्रीक शब्द एडवांस से आया है, जिसका अर्थ है अविनाशी। अतः कथन एक सही नहीं है। कह प्रमुख हीरा उत्पादक देश यदि कहें तो रूस है, बोत्सवाना है, कनाडा है, दक्षिण अफ्रीका है एवं लोकतांत्रिक गणराज्य कांगो है। कर रूस विश्व में कच्चे हीरे का सबसे बड़ा उत्पादक है, यहाँ पे ध्यान देना है रूस। कर जिसने वर्ष दो हज़ार बाईस में लगभग बयालीस मिलियन कैरेट का खनन किया है। अतः कथन दूसरा सही नहीं है। ठीक है, चलिए आइए देखते हैं आज का अगला क्वेश्चन। कह रहा है वैकल्पिक विवाद समाधान तंत्र के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कह रहा भारत में मध्यस्थता, माध्यस्थम और सुलह अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे द्वारा शासित एवं विनियमित होती है, जिसे केवल एक बार संशोधित किया गया है। तो जहाँ तक लग रहा है, चलिए इसमें एक ऑप्शन रख गया, उससे कोई मतलब नहीं है। फिर कह रहा है मध्यस्थता में एक निष्पक्ष व्यक्ति जिसे मध्यस्थ कहा जाता है कि पक्षों को विवाद पारस्परिक रूप से स्वीकार्य समाधान तक पहुंचने में मदद करता है। कह रहा समझौता वार्ता वैकल्पिक विवाद समाधान का सबसे आम तरीका है। तो एक ध्यान देना है कि ये और ये तो सही लग रहा है जहाँ तक हमको, ठीक है। पहला में गलती है कि इसका संशोधन तीन बार हुआ है, ऑप्शन बी करेक्ट होना चाहिए, का और गलत है वो तो देखना पड़ेगा। ठीक है, अच्छा अच्छा क्वेश्चन हम उधर, ठीक है, कितने सही नहीं है ये ढूंढना, तो केवल एक आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, ये गलत है, ये दोनों सही है।
तो वैकल्पिक विवाद समाधान एडीआर तंत्र करा भारतीय मध्यस्थता माध्यस्थम और सुलह अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे, जिसे वर्ष 2015, 2019 और 2021 में संशोधित किया गया है, द्वारा शासित एवं विनियमित है। कथन एक सही नहीं है। कर माध्यस्थम और सुलह संशोधन अधिनियम 2019 द्वारा भारतीय माध्यस्थम परिषद एसी एसीआई नामक एक स्वतंत्र निकाय स्थापित किया गया था। करा मध्यस्थता में मध्यस्थ नामक एक निष्पक्ष व्यक्तियों को विवाद के पारस्परिक रूप से स्वीकार्य समाधान तक पहुंचने में मदद करता है। कथन दूसरा सही है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। कर मध्यस्थ विवाद का कोई समाधान प्रदान नहीं करता है, बल्कि एक अनुकूल वातावरण बनाता है जिसमें विवादित पक्ष अपने सभी विवादों को हल कर सकते हैं। यह एक गैर अधिकारी प्रक्रिया है जिसमें एक निष्पक्ष तीसरा पक्ष अर्थात सुलहकर्ता विवाद के पारस्परिक रूप से संतोषजनक सहमत समाधान तक पहुंचने में विवाद के पक्षों की सहायता करता है। कर यह सुलह माध्यस्थम का एक अल्प और औपचारिक रूप है। अतः कथन तीसरा सही है। चलिए देखते हैं आज का अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है काला सागर के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कह रहा है काला सागर की सीमा से लगे देशों में यूक्रेन, रूस, जॉर्जिया, तुर्की, बुल्गारिया और मोल्दोवा की जगह पर रोमानिया याद रखना है। ठीक है, रोमानिया शामिल है। तो ये गलत हो गया, कितने सही ढूंढना है। तो इसे एक्सिन सागर के नाम से भी जाना जाता है। तो काला सागर को एक्सिन सागर के नाम से भी हम जानते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा केवल दो आंसर, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, काला सागर, काला सागर के सीमावर्ती देश यूक्रेन, रूस, जॉर्जिया, तुर्की, बुल्गारिया और रोमानिया है। अतः कथन एक सही नहीं है। करा इसे एक्सिन सागर के नाम से भी जाना जाता था। कथन दूसरा सही है। पोंटिक यानी दक्षिण, काकेसस पूर्व, क्रीमियन पर्वत उत्तर से घिरा हुआ है। तो काला सागर को घेर रहा है दक्षिण में पोंटिक, पूरब में काकेसस और क्रीमियन पर्वत उत्तर में। करा तुर्की जल डमरू मध्य प्रणाली, ठीक है, डार्डानेल्स, बोस्पोरस और मरमरा सागर। अच्छा, भूमध्य सागर व काला सागर के बीच एक संक्रमण क्षेत्र बनाती है। आइए देखते हैं आज का अगला क्वेश्चन। कह रहा है बैल ब्लेचली पार्क घोषणा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कह रहा है इंग्लैंड में पहली बार आयोजित एआई सुरक्षा शिखर सम्मेलन में हस्ताक्षरित घोषणा है। कितने कथन सही है ये ढूंढना है। ठीक है, कह रहा है इस घोषणा का उद्देश्य फ्रंटियर एआई कहे जाने वाले उन्नत एआई जोखिमों और लाभों से निपटने के लिए एकजुट होकर रणनीति बनाना है। फिर कह रहा है भारत सहित विकासशील देशों ने घोषणा पर हस्ताक्षर करने से इनकार कर दिया है। तो पहला दूसरा कथन सही है, तीसरा गलत है। भारत तो इस पर सिग्नेचर किया है, ठीक है, बाकी विकासशील देश की बात नहीं करेंगे। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, कितने कथन सही, तो ऑप्शन ए होना चाहिए। यहाँ पे दो लिख लीजिए, क्या बात है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा।
तो बेलेचली पार्क घोषणा इंग्लैंड के बेलेचली पार्क में आयोजित आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई सुरक्षा शिखर सम्मेलन 2023 ने फ्रंटियर एआई प्रौद्योगिकी द्वारा उत्पन्न चुनौतियों से निपटने के लिए वैश्विक दृष्टिकोण में एक महत्वपूर्ण मोड़ चिन्हित किया है। कई चुनौतियों से निपटने के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन, भारत और यूरोपीय संघ सहित 28 प्रमुख देशों ने इस इस पहल इस पहले एआई सुरक्षा शिखर सम्मेलन में बेलेचली पार्क घोषणा पर हस्ताक्षर किया है। तो कथन पहला सही है। आगे है, यह एक यह ऐतिहासिक घोषणा उन्नत एआई सिस्टम जिसे फ्रंटियर फ्रंटियर एआई के रूप में जाना जाता है कि संभावित जोखिमों से निपटने और लाभों के लिए एक सामूहिक समझ तथा समन्वित दृष्टिकोण बनाने के प्रयास करती है। कथन दूसरा सही है। कर भारत ने घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किया तो कथन तीसरा सही नहीं है, वहाँ पे लिखा हुआ नहीं था। देखते हैं आज का अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय हरित अधिकरण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कितने कथन सही है ढूंढना था। कराधिकरण के पास महत्वपूर्ण पर्यावरणीय मुद्दों से संबंधित किसी भी नागरिक मामले पर सुनवाई करने का क्षेत्राधिकार है, तो यह सही है। कर राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम 2010 की अनुसूची एक में उल्लिखित परि परिनियमों में शामिल विषयों से संबंधित पर्यावरणीय क्षति के लिए राहत तथा क्षतिपूर्ति की मांग करने वाला कोई भी व्यक्ति अधिकरण से संपर्क कर सकता है, तो दूसरा है। कराधिकरण के निर्णय सलाहकार प्रकृति के हैं और उनमें बाध्यकारी शक्ति का अभाव है, तो ध्यान देना है कि राष्ट्रीय हरित अधिकरण का जो भी सलाह है वो बाध्यकारी होता है, ठीक है ना। तो ये तीसरा गलत है, तो केवल एक और दो सही है, ऑप्शन ए करेक्ट होना चाहिए। तो राष्ट्रीय हरित अधिकरण के पास पर्यावरण तथा उससे संबंधित महत्वपूर्ण मामले वाले सभी नागरिक मामलों पर सुनवाई करने का क्षेत्राधिकार है, तो कथन एक सही है। तो राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम 2010 की अनुसूची वन में उल्लेखित विधियों में शामिल विषयों से संबंधित पर्यावरणीय क्षति के लिए राहत तथा क्षतिपूर्ति की मांग करने वाला कोई भी व्यक्ति अधिकरण से संपर्क कर सकता है, तो कथन दूसरा सही है, ठीक है। कर अनुसूची वन में शामिल परिनियम है। जल प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर, जल प्रदूषण के रोकथाम और नियंत्रण उपकरण अधिनियम उन्नीस सौ सतहत्तर, वन संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ अस्सी, वायु प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, सार्वजनिक दायित्व बीमा अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे, जैविक विविधता अधिनियम दो हज़ार दो। कराधिकरण के निर्णय बाध्यकारी हैं, अधिकरण के आदेश परिवर्तनीय लागू करने योग्य हैं, क्योंकि इसमें निहित शक्तियां सिविल प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ आठ के तहत सिविल कोड के समान है। अतः कथन तीसरा सही नहीं है, ठीक है। आगे देखते हैं। अनुसूचित जात जनजाति और अन्य परंपरागत वन निवासी वन अधिकारों की मान्यता अधिनियम 2006 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उपयुक्त कथनों में कौन सा से सही है, ठीक है। तो आइए देखते हैं कि इन यह इन भूमियों पर लंबे समय से निवास कर रहे अनुसूचित जनजातियों और अन्य परंपरागत वन निवासियों को वन भूमि पर उनके वन अधिकारों को मान्यता तथा अनुदान देता है।
कितने कथन सही नहीं है ये ढूंढना है। ग्राम सभा को व्यक्तिगत वन अधिकार या सामुदायिक वन अधिकार की प्रकृति और सीमा निर्धारित करने की प्रक्रिया शुरू करने का अधिकार है। तो इसमें हमको लगता है दोनों कथन सही होना चाहिए, इसको देखना पड़ेगा, ध्यान नहीं है। अच्छा, दोनों कथन तो सही है लेकिन यहाँ हमने नहीं देखा, ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, कितने कथन सही नहीं है तो ऑप्शन दो। कर अनुसूचित जनजाति और अन्य परंपरागत वन निवासी वन अधिकारों की मान्यता अधिनियम 2006 में देखेंगे कि यह वन में निवास करने वाले अनुसूचित जातियों और अन्य पारंपरिक वनवासी जो पीढ़ियों से इसे बने का निवास कर रहे हैं वन भूमि पर उनके वन अधिकारों को मान्यता देता है। तो कथन पहला सही है। फिर क्या है, यह एफ डी एस टी और ओ टी एफ डी की आजीविका तथा खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करते हुए वनों के संरक्षण की व्यवस्था को मजबूती प्रदान करता है। ग्राम सभा को व्यक्तिगत वन अधिकार या सामुदायिक वन अधिकार या दोनों जो कि एफ डी एस टी और ओ टी एफ डी को दिए जा सकते हैं कि प्रकृति एवं सीमा निर्धारित करने हेतु प्रक्रिया शुरू करने का अधिकार है। कथन दूसरा सही है। चलिए आगे देखते हैं आज का अगला क्वेश्चन तो है medical termination of pregnancy M T P act उन्नीस सौ इकहत्तर के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ठीक है, उपयुक्त कथनों में कौन सा सही है ये देखना है। तो कर रहा है medical termination of pregnancy act उन्नीस सौ इकहत्तर शांतिलाल शाह समिति की सिफारिश पर आधारित है, तो पहला सही है। कर वर्ष दो हज़ार इक्कीस का संशोधन बलात्कार जैसे विशिष्ट मामलों में दो चिकित्सकों की मंजूरी के साथ गर्भावस्था के साथ के बीस से चौबीस सप्ताह तक गर्भपात की अनुमति देता है। तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है ना, यहाँ पे सी सही होगा। कर उन्नीस सौ साठ के दशक के मध्य में गर्भपात नियमों की जांच के लिए शांतिलाल समिति की स्थापना की गई थी। इसके निष्कर्षों के आधार पर medical termination of pregnancy act उन्नीस सौ इकहत्तर अधिनियमित किया गया, जिससे सुरक्षित और कानूनी गर्भपात की अनुमति मिली। महिलाओं के स्वास्थ्य की रक्षा की गई, इससे मातृ मृत्यु दर में कमी आई। अतः कथन एक सही है। कर वर्ष दो हज़ार इक्कीस का संशोधन।